नमस्कार दोस्तो इस्टडी विद नवीन चौदरी के यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है और जैसा कि हमार महीने एक करण्ट अफेर का एक सीरीज लेकर आते हैं तो इस महीने भी अप्रेल 2020 का करण्ट अफेर का पूरा सीरीज लेकर के आये हैं कि इस अप्र अप्रेल की घटनाओ वाला करण्ट अभी मही में बता देंगे अभी मही में तयार हो रहा है और जैसे ही तयार हो जाएगा हम आपको वह भी दे देंगे दूसरा इसका पीडियेफ आपको मेरे इंस्ट्रागरम चैनल पर मिल जाएगा इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप् हर इंसान को कम से कम एक पीड जरूर लगाना चाहिए क्योंकि यह जो हमारा नीला ग्रह है इसे बचाने का दायत्व भी हमारे उपर ही है तो प्लीज आप लोगों से गुजारिश है कि आप एक पीड जरूर लगाएं अब आते हम अपने टॉपिक की तरफ जो है हमारा परिटल का नाम है इस्टेंडिड इंडिया पोर्तली और ये कैंडेरीय परिटर मत्राले का पॉर्टल है इसके अंतरकत हो यह रहा है उटक यह नहीं यहाल मौजूदा लोकेशन क्या है तो इस सम्मंदित जानकारे के लिए भारत सरकार ने के केंद्रिया पेटर मंत्रा लेने यह स्टेंड़िड इंडिया पोर्टल नाम से शुरू किया है और यह है कि विदेशी सरकार द्वारा घर पहुंचाए जानने के लिए जो कदम उठा जाएंगे उनकी जानकारी हमें इससे मिलेगी यह इसका उद्देश्य है हमारा नेक्स्ट है आरोग्य सेतु एप दरसल आरोग्य सेतु एप है जो कि हमारी है एक संस्थान है राष्ट्रिया सूचना विज्ञान केंद्र इस ने इस एप को लांच किया है पर यह कार्य जो क Corona Virus Infection Disease 2019 का नाम है, इससे संक्र में जितने भी लोग हैं, अगर वो किसी स्वस्थ इंसान के नजदीक आते हैं, मतलब व्यक्ति के 6 फिट के संपर्क में आते हैं, तो यह application उन लोगों को सचेद कर देती है, जिस व्यक्ति के साथ आप खड़े हैं, यह जो व्यक्ति आपके संपर्क में आ रहा है, वह Corona Infected है, तो यह कार्वे करती है आरोग सेतू एप, अब एक बात और है इसके बारे में के, इस वक्त दुनिया में सरवाधिक डाउनलोड होने वाला एप जो है, वो आरोग सेतू एप है, अगला जो हमारा है, अगला है हमारा I Got Portal, तो I Got Portal का मतलब है, यह जो लांच किया है किया है मानव संसाधन विकास मंत्राले ने, और दीक्षा प्लेटफर्म पर लांच किया इसे, और इस पोर्टल को लांच करने का जो उद्देशे यह है, कि जो हमारे Corona Warriors हैं, जिनने हम Corona Warriors बोलते हैं, कहने का मतलब डॉक्टर हैं, नर्से हैं, सोचता करमचारी हैं, पुलिस संगठन है, और स्वेम सेवक आदी हैं, तो यह क्या कर रहे हैं, यह ना इन्हें कुसल प्रसिक्षन दिया जा रहा है, Corona Infected Disease से निबटने के लिए, कि किस परकार की सुविधाएं हमें करनी चाहिए, या किस परकार के हमें साफधानियां बरतनी चाहिए, जो इससे बचा जा सके, और लोगों को बचाया जा सके, तो इस परकार की जानकारे के लिए, I.GOT Portal बनाया गया है, अगली जो हमारी एप्लिकेशन है, वो आरोगे से तू IVRS है, कहने का मतलब ये एप्लिकेशन, आरोगे से तू एप की ही एक ब्रांच है, ये उन लोगों के लिए है, जिन लोग पस स्मार्ट मोबाइल नहीं है, तो जिन लोग बस smart mobile नहीं तब वो कैसे आरोगे से तू डाउनलोड करें तो एक नई application बनाएगी आरोगे से तू IVRS IVRS मतलब interactive virus response system तो केंदर सरकार ने तमिल लाडू सरकार के साथ सहयोग से पहल शुरू किया और उन लोगों के लिए है जो smart mobile नहीं चलाते हैं तो वो लोग एक miss call दे करके ही इस system को activate कर सकते हैं जबी भी कभी कोई भी व्यक्ती corona infected उसके संपर्क में आएगा तो वह उन्हें फोन द्वारा सूचित कर देगी अब अगली जो हमारी सूचन है वो यह है कि operation shield एक शुरू किया है जो दिल्ली सरकार ने शुरू किया है और इस operation के इंतरकत ऐसा है इसका उद्देश्य है कि COVID-19 से प्रभावित जितने भी इलाके हैं दिल्ली में उन्हें पूरी तरह से seal कर दिया जाए ताकि corona का infection अधिक ना फैल सके यहीं पर कहने का मतलब यह है कि social distancing का पूरा पूरा पालन किया जाए अब अगला जो हमारा है वो है युक्ती portal युक्ती portal जो लॉंच किया है वो मानल संसाधन विकास मंत्रा ले द्वारा लॉंच किया गया है और इसका कार्य यह है कि जो मानस अंसादन विकास मंत्रल जो कार्य कर रहा है जितने भी प्रियास कर रहा है इस कोरोना कोविड से निपटने के उन पे नजर रखी जा सके एक तो इसका कार्य यह है लिखावे देखे कि जिसके द्वारा कोरोना वायरस के लिए मंत्रल ने एक तो यह करता है दूसरा क्या करता है कि इससे जितने भी वह प्रियास कर रहे हैं उसके बावजूद भी उनसे निपटने में जो भी परेशानिया जो भी चुनोतियां आ रही हैं उनके आयामों को समगर और व्यापर तरीके से दिखा रहा है कि भी या कि इसके अंदर ये प्रॉब्लम्स आ रही हैं और इने पटने के लिए और क्या क्या करना चाहिए ये कार्या कर रहा है ये युक्ति पोटर अब हमारा है नेक्स्ट जीवन शक्ति योजना दरसल जीवन शक्ति योजना मद्ध प्रदे सकार दोरा चलाई गई है और इसका अदिश्य ये है कि शहरी महिले हैं जो घरों में रहती हैं उन्हें प्रोटसाहित किया जा रहा है कि वो मास्क बनाएं और उसके दो फाइदे तो उन्हें आजीविका चलाने के लिए वित्य जहायता प्रदान की जाएगी दूसरा हमें मास्कों के लिए किसी दूसरे देश पर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा हमें ये विवस्ता नहीं करने पड़ेगी कि हमें मास्क कहीं से मंगाने पड़ेंगे तो हमारे पस इतन तरगत जीवन शक्ति योजना शुरू की गई जो कि मध्य ब्रदे सरकारदारा शुरू की गई है अगला है हमारा किसान रथ मोबाइल एप तो किसान रथ मोबाइल एप जो है यह भारतिय करशकों के लिए है जो हमारे खेती करने वाले लोग है किसान भाईयों के लिए है और इसका जो उद्गाटन किया इसे लॉंच किया है वो केंदरिय किर्शी मंत्रिय नरिंदर सिंग तॉमर आपको याद रखना आसान रहेगा क्योंकि हमेरे जो प्रधान मंत्रिय माननिय श्री नरिंदर भाई मोदी उन्हें के नाम पे निका नाम नरिंदर सिंग तॉमर है तो य ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोरोना के चलते कहीं ऐसा नहों कि हमारा किसान तूट जाए, उसके द्वारा बुई की फसल यग्यों की फसल है, उसकी खरीद फरोक्त ना हो सके और वो नुकसान में रहे। द्वाईयां खरीद रहे हैं, उन द्वाई खरीदने वाले व्यक्तियों पर नजर रखी जा सके, और जो भी लोग द्वाईयां खरीदते हैं, उनकी जानकारी दुकानदार पर उपलब्द कराता है, और उसके बाद भैस सूचना सरकार तक पहुंचाए जाती है, क्योंकि दुनिया भर के नशीली दवाईयों के बारे में भी जानकारी मिलती रहे, इसलिए कोविड फार्मा एप लॉंच किया गया, हमारा अगला जो है वो है कि हाल ही में ओडिसा सरकार ने घोशना की है, कि कोविड नाइंटीन से होने वाली मौत में पत्रकार जो परिवार होंग उन्हें पंद्रे लाख रुपे की आर्थिक साहता दी जाएगी, ये कहा है ओडिसा सरकार ने, जैसा कि मैं भी आपको कह रहा था कि आरोगे सेतु एप दुनिया का सबसे तेजी से डाउनलोड किया जाने वाला एप बन गया है, जो कि लगबग 5 करोड लोगों ने इसको ड प्रदोशित शहरों में भारत के जो दो शहरा हैं, वो मुंबई और कोलकाता हैं, और 2019 में शहरी रिपोर्ट में 20 शहरों में 14 भारती ये शहर शामिल किये गए हैं, तो ये थी इसके बारे मां IQR के बारे मां, IQR एक संस्था है, जो कि most populated cities की एक data जारी करती है, और उसके बा उस प्रदोशन के कारण जो हमें रिपोर्ट मिली है, तो भारत के दो सबसे प्रदोशित शहर बताए हैं, वो मुंबई और कोलकाता दिये हैं, इस संस्था द्वारा, अगला हमारा क्वेश्चन है, कि भारती रेलवे द्वारा, कपुर्थला रेल डिब्बा कारखाना जो क इसनी कितनी पड़ेगी, पर इसलिए जो जो लोग जो कुछ बना सकते थे, जितनी भी कंपनी आम रहे हैं, अपने सब को अपना अपना कारण दिया गया था, इसी तरह से, कपुर्थला रेल डिब्बा कारखाना ने भी एक किफायती वेंटिलेटर बनाया है, जिसका नाम जीवन, सवाल ये पूछा जाएगा कि कपुर्थला रेल डिब्बा कारखाना द्वारा बनाये गई, वेंटिलेटर का क्या नाम है, तो इस वेंटिलेटर का नाम है जीवन, और इसका चे मुख्यों प्योग है, मरीजों के फेफडों में ऑक्सीजन सप्लाई करना है, जो य हमारा नेक्स्ट जो अफेर हो ये है, जम्मु कश्मीर सिविल सेवा अधिनियम द्वारा हाल ही में जारी सूचना के नुसार, जम्मु कश्मीर का अधिवासी बनने के लिए न्यूनतम समय सीमा 15 वर्ष कर दी गई है, कहने का मतलब अगर आप लोगों को जम्मु कश्मीर की कारे करते हैं, तो आपको जम्मु कश्मीर सिविल सेवा दिनियम मतलब जम्मु कश्मीर में आपको अधिवासी बनने की छोट मिल जाए या आप जम्मु कश्मीर में के नागरिक हो जाएंगे, दरसल भारत सरकार ने COVID-19 से संबने जितने वे निजी छेतर हैं, गैर सरकारी स संगठन और अंतरास्टे संगठन उनके साथ एक समन्वे मिटिंग करें, एक समीती बनाई है, उन सब के साथ समन्वे करते हैं, कॉडिनेशन करते हैं, समीती बनाई है, जिसके अध्यक्षता जो कर रहे हैं, वो अमिताब कांत जी कर रहे हैं, और इसके साथ एक तथ्या और सेंक्तुराष्टे एजन्सियों के साथ मुद्दों का समाधन करना, जिस तरह के मुद्दे इनसे आते हैं, अगला है कि दिल्ली सरकार ने साथ अपरेल को एक प्लान लॉंच किया, जिसे 5D प्लान कहा गया है, ये प्लान पांच चरण में है, इसका शुबारम किया है, और इसके अंतरगत क्या है, कि इसके परीक्षण, ट्रेनिंग, टीमवर्क, उपचार्थ, ट्रेकिंग, ये 5 चीजें इसके अंतरगत शामिल है, पहले परीक्षण करना है, फिर ट्रेनिंग करनी है, फिर टीम वर्क के साथ उसका उप्चार करना है फिर ट्रैकिंग यानि कि जब उसे भेज दिया जाए साही होने के बाद उसका ये पता लगा न हो है कहां पर ये सारे कारे फाइव टी प्लानिके अंतरकत आते हैं हमारा नेक्स्ट है कि भारत 70% वैश्विक उत्पादन के साथ हाइड्रोक्सी क्लोरोकुनिन दवा का सबसे बड़ा उत्पादक तथा निरियातक देश बन गया है ये एक विशेश बात है क्योंकि हाइड्रोक्सी क्लोरोकुनिन जो है ये कुनैन का ही एक विस्तरत रूप है उसकी एक next generation है जो कि एक सिनकोना के वरक्ष से प्राप्त होती है और ये दवा malaria में बहुत कारगर है जो कि COVID-19 में सरवादिक फायदा कर रही है Next है हमारा उत्तराखंड इस्तित देश का सबसे पुरान रास्टे उध्यान जिसे Jim Carbet कहते हैं इससे पहले इसका नाम Haley था सबसे पहले जो इसका नाम था वो हैली था हैली तो ने जो हैली रास्टे उध्यान है उसमें जानवरों के लिए देश का पहला कुरंटाइन सेंटर बनाया गया है कि जो जानवर COVID-19 से प्रकोप में है जो जानवर COVID-19 से गरस्त है नेक्स्ट है हमारा केंद्रिय प्रेटर मंत्राले दौरा देश के महत्पू снस्थानोय को बारे में जानकर ये प्रढ़न करने है तूँ एक शुरंखला लौंच के वेबिनार लौंच किया गया है जिसे कहते है देखो अपना देश तो देखो अपना देश के नाम से एक webinar शरंखला शुरू की है और इस webinar में जो सबसे पहले जो देश का शेहर कवर किया गया है वो दिल्ली है दरसल webinar होता क्या है तो webinar इंटरनेट के माध्यम से online सम्मोधित किया जाता है और इससे लोग अपने phone, laptop आदी के जरिये सुन सकते हैं webinar seminar का एक परिश्क्रत रूप है जैसे seminars होते हैं उसी तरह से webinar होते हैं तो ये webinar इसी के उपर मतलब जैसे seminars होते हैं किसी topic के उपर से webinar हों कहने का मतलब आप web के थरू, internet के थरू, अपनी जानकारी दे सकते हैं और लोग जगा-जगा बैट करके अपने laptop और mobile के थरू से सुन सकते हैं ये है कार्रे webinar का हमारा next है अंतरास्टी घटना है कुछ तो जो अंतरास्टी घटना है मैं उनको बतायता हूँ क्या है के वल्ड प्रेस सुतंतरासूचकांक 2020 में जो के reports without borders द्वारा जारी की जाती है एक संस्था report without borders इसके द्वारा जारी की जाती है इसमें जो परत्थम इस्थान मिला है वो नौर्वे को मिला है वल्ड प्रेस सुतंतरतासूचकांक में सबसे पहला स्थान नौर्वे को मिला है और भारत का स्थान 142 है जबकि यह 2019 में 140 में स्थान हुआ करता था अब जो हमारा नेक्स्ट है वो यह दोजार बीस में ब्रिटेन के ग्लासगो में ग्लासगो में स्वेटिजर लेंड में एक सम्मेलन होना था जो है कॉप 26 दरसल यह सम्मेलन जलवायू परिवर्तन शिकर सम्मेलन है और इसे संथ्रस्ट ने स्थगित कर दिया है COVID-19 के चलते इतनी बड़ी पेंडमिक होने के कारण इसे स्थगित कर दिया गया ताकि लोग बचे रहें सेफ रहें और यह सम्मेलन जो होना था वो 9 से 19 नवंबर 2020 के मद होना था और अब इसे स्थगित करके 2021 तक कर दिया गया लेकिन अभी नई डेट्स नहीं आई है कि अगली जो डेट होंगी वो क्या होंगी या कब हो गए हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि ऑपरेशन संजीवनी हाल ही में लांच किया है भारत ने अभी ऑपरेशन संजीवनी क्या है तो ऑपरेशन संजीवनी के अंतरकत COVID-19 से निपटने के लिए भारत ने एक सहयता की है जो कि मालदीव को की है और मालदीव को आवश्चक दवाईयों की 6.2 तन अपूरती कराई है कि 6.2 तन आवश्चक दवाएं उपलब्द कराई गई है मालदीव को इस पूरे का करम को जो भारत ने नाम दिया वो ऑपरेशन संजीवनी कहा है ठीक है सवाल पूछा जाएगा कि ऑपरेशन संजीवनी क्या है तो मालदीव को आवश्चक दवाईयों प्रोवाइड कराई गई यह पूरा ऑपरेशन ऑपरेशन संजीवनी कहा गया है नेक्स्ट पॉइंट ह हमारा IMF परमुफख क्रिस्टीना जौर जीवा ने दरसल IMF क्या है इसको बोलते हैं रस्ट्रिय मुद्रा कोश या इंडियन इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड तो जो इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड है उसकी जो अध्यक्षया है वो क्रिस्टीना जॉर्जीवा हैं और इन्होंने क्या काम कि एक कमेटी बनाई ये 12 सदस्यों की और इन 12 सदस्यों में से एक सदस्य जो हमारे RBI के पूर गवर्नर रहुराम राजन हैं और ये 12 के बारे विशेशग्य हैं और ये IMF की बाहरी सलाकार समीति के सदस्य होंगे जो कि भी क्रिस्टीना जॉर्जीवा ने गठित की है समीति नेक्स्ट जो पॉइंट IMF से संब्धती है कि लिखाओ एक IMF अंतराष्ट्री मुद्रा कोश्या इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड कहा जाता है इसकी स्थापना जुलाई 1944 में हुई थी और इसका मुख्याल है मुचाई 448 मीटर है तो मेटरहन परवत की एक खास बात यह है कि यह स्विट्जर लैंड और इटली के बीच में फैला हुआ है तो इन लोगों ने क्या किया कि कोविड-19 जो पेंडमिक है इससे लड़ने के लिए भारत के साथ अपनी एक जुटता व्यक्त किया इनोंने औ इस तरह से यूरोपासियों ने एक जुटता दिखाई है भारत के साथ अगला हमारा पॉइंट है कि अमेरिका और चीन के बाद जो सरवाधिक खर्चा कर रहा है सेन्यों के मामले में सेना के मामले में वो भारत है और भारत तीसरा सबसे बड़ा देश बन गया है सेन्य खर् पॉजरी टिक पार्टी से है इन्होंने जीत हासिल कर ली है धक्षिर कोरिया में तो यहां के जो नई रास्ट्रोपती बने गयो मूनAUL ज्य इन की पार्टी काउन सug है तो डेमोक्रिटिक पार्टी इा हनकी अब बात करते हैं कुछ नियुक्तियों के बारे में ज़ो ये नास कौम के अध्यक्ष बने हैं। दूसरा विश्वनाथन आनंद, WWF के ब्रांड एम्बेस्टर बनी हैं, वर्ल्ड वाइल्ड फंड WWF. अगले हैं संजय कोठारी, संजय कोठारी केंदरिय सतरक्ता आयोग, CVV के प्रमुख नियुक्त किये गए हैं। आगे जो कुछ निधन हैं, जो इस महीने में हुए हैं, वो हैं, देवा नंद कुमर, जो की बिहार एवं त्रिपुरी के पूर्व राज्येपाल थे, इनका निधन हो गया है। अगले हैं, हीरानन्द चावला, ये शास्त्रिय संकीत गाई का और पद्धुमिश्री से सम्मानित थी, इनका नाम है हीरानन्द चावला। अगले हैं, बड़े फेमस अभिनेता हैं, बॉलिवूड के, इर्फान खान, इनका भी निधन इसी महा में हुआ है। और उसके शायद दो दिन बाद ही, रिशी कपूर जो की बॉलिवूड अभिनेता हैं, कपूर परिवार जो की जिसने इस पूरी फिल्म नस्टी को खड़ा किया है, कपूरों का बड़ा योगदान इसमें, तो ये रिशी कपूर जो की बॉलिवूड अभिनेता, इनका भी इसी महा हुआ है और इस से गले हैं महमूद जिब्रिल ये लीबिया के पूर प्रधान मंतिर थे इनका निधन भी इसी महा हुआ है तो ये कुछ निधन है जो जरूरी थे जिसमें देवानंद कुवर, हीरानंद चावला, इर्फान खान, रिशी कपूर, लाइसेनिया करेज औ का निधन हुआ है अब बात करते हैं रक्षा विज्ञानेवं प्रध्योगी की तो रक्षा विज्ञानेवं प्रध्योगी की में जो सबसे पहला पॉइंट होता है पाकिस्तानी नौ सैना से तो पाकिस्तानी नौ सैना ने क्या किया है कि सतय पर खड़े जहाजों से एक एं कर सकती है इरान ने 22 अप्रेल को अपना पहला सेन्य अपगर है नूर का सफल प्रेक्शन किया है मैक्स हमारा कुस्चन है कि नासा के एक नया अपगर है जिसे बोलें आई एन एस ए आर मतलब इंटर फॉर्मेट्रिक सिंथेटिक अपर्चर रडार तो ये नासा ने लांच किय है और इसका कार्य होगा जो दर्ती के ओपर भूकम पाते हैं या जौला मुखी होते हैं तो ऐसी आने वाले जो प्राकर्तिक आपना है न इन इस्थानों को पहले से चिन्नित कर लेगा पहचान के और उसके बहुत इंफॉर्मेशन देदेगा नासा को ताकि इनसे बचने के लिए पहले से विवस्था की जा सकें तो यह कार्य के इन्हों ने और यह जो उपग्र है यह वर्ष 2020 के शुरुवात में लांच किया गया था नेक्स जो हमारा पाइंट है नासा ने एक घोशना किये सनराइज मिशन की हाल ही में जो की जुलाई 2023 में शुरू किया जाएगा और इसका कार्य इसका उद्देश्य यह है कि भाविश्य में जो भी हम मिशन चंदरमा और मंगल पर भेजेंगे अगर उनकी तरफ कोई सौर तूफान बढ़ रहा है तो उसे पहले से डिटेक करके वो हमें बचने में उसकी मदद करेगा ताकि हम उससे बच सकें और जो मिशन हमने भेजें उने खत्रा ना हो तो यह कार्य करेगा यह संद्राइज मिशन नेक्स्ट हैं बातें कुछ आर्थिक घटना चक्र से तो आर्थिक घटना चक्र में बताऊं कि म्यूचल फंडों में विशेश नगदी सुईता यूजना के तहट आर्बियाई ने पचास हजार करोड की राशिव प्रदान करने की घोशना किया है म्यूचल फंड्स के अंतरकत यह है पहली आर्थिक घटना के अंतरकत अगला क्या है अगला पाइंट यह कहता है कि भारतिय निजी छेतर के बैंक ICICI ने वाटसेप पर बैंकिंग सेवाओं को शुरू किया है और इसके तहत गरहाकों को उनके के बचत खाते की राशी लेंदेन क्रेट कार्ड की सीमा आदी की जानकारियां उबलब्थ हो सकेंगी साथी ICI बैंक ने अलेक्सा और गूगल रिसिस्टेंट पर वाइस बैंकिंग सेवा भी शुरू की है मतलब सारे जानकारियां आपको वाटसेप पर मिल पाएंगी ICI, ICI बैंक की और गूगल रिसिस्टेंट पर वाइस बैंकिंग सेवा शुरू की सब आवाज से आप उसे द्रिसान द्रिदेश दे करके अपनी जानकारी ले पाएंगे नेक्स्ट हमारा पॉइंट है फिर IMF से है जिसने की वर्ष 2020 और 21 में भारत की आर्थिक वरधी दर्जों रहने का अनुमान लगाया है और अगर बात करें तो 1991 में ऐसा हुआ था कि उदारी करण के बाद जो सबसे कम वरधी दर्ज की गई थी भारत की अब से पहले वो 1991 में नेक्स्ट पॉइंट है हमारा केंदर सरकार ने अगली छे महीने के लिए मतलब करीब 21 अक्टूबर इसकी अंतिम्तिति रखी गई है जो बैंकिंग सेवाएं हैं उनको न सारवजनिक उपियोगिता सेवाम के रूप में घोशित किया गया है और ये कहा गया है कि इस दोरान कोई भी बैंकिंग करमचारी रधिकारी हड़ताल नहीं करेगा तो ये दिसंदिस दिया है आर्बियाई ने उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है कि ADB ने भारत को आपातकाली ज़ुर्तों को पूरा करने के लिए 16,700 करोड रुपे की मदद का एलान किया है और इस से सम्मंदित हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि 28 अपरेल को ADB ने COVID-19 के परसार को रोकने के लिए 1,5 बिलियन डॉलर करिण भारत को देने की मंजूरी दी है अब बात करते हैं कुछ पुरसकार एवन सम्मान की तो पुरसकारों की बात करें तो ओडिसा के मुख्यमंत्री अथिकल ट्रेटमेंट ऑफ एनिमल्स के नाम से तो इन्हें Hero to Animal Award से सम्मानित किया गया है नवीन पटनायजी को क्योंकि इन्होंने क्या क्या कि COVID-19 के लॉकडाउन के दौरन पश्यों को खिलाने के लिए रहत कोश्च से 54 लाख रुपे आवंटित किये हैं जिस कारण से इन ने आपको बताया कि Hero to Animal Award पूछा जाए किसे दिया है तो ओडिसा के मुख्यमंतरी नवीन पटनायक को दिया गया है अब बात करते हैं कुछ खेल गटना चक्र की तो खेल गटना चक्र में 2022 में होने वाले एशियाई खेलों के लिए चीन में हुए एक डिजिटल समाहरों मे Kong Kong, Lilian और Chin Chin को शुभंकर बनाया गया है जो 2022 के एशियाई खेलों को शुभंकर रहेंगे और 19 एशियाई खेल 2022 हौंग जू चीन में होंगे और 20वाइशियाई खेल 2026 नागोया जापान में होंगे ये बताना था जरूरी कि 19 में एशेय खेल जो कि 2022 में 19 में है वो हॉंग जू में होंग जो कि चीन में है और 20 में जो एशेय खेल हो 2026 में होगा ना गोया जपान में अब नेक्स्ट पॉइंट है कि एशेय मुक्य बाजी चेंपेंशिप 2020 जो कि नवंबर दिसंबर में भारत में आयोजित होना किया जाएगा पहले इसका जो आयोजन होना था वो फरवरी 2020 में होना था लेकिन COVID-19 के चलते इसे आगे कर दिया गया है और अब ये नवंबर दिसंबर में भारत में आयोजित की जाएगी हमारे जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है एशिया युवा खिल नवंबर दोजार 21 में चील में आयोजित किये जाएंगे ओवराल ठीक है नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि 2021 में होने वाली पुर्शों के विश्व मुक्यबाजी चेंप्रेंशिक की जो मेजबाणी कर रहा है वो सर्विया कर रहा है और भारत के दोवारा मेजबाणी के फीस नहीं जमा करने के बाद क्योंकि मेजबाणी के लिए एक फीस होती है जो भारत ने जमा नहीं की इसलिए अब जो मुक्यबाजी चेंप्रेंशिक होगी उसकी जो मेजबानी करेगा वो सर्बिया करेगा हमारे कुछ दिवस हैं जो की important हैं बताने जरूरी हैं कि इस महा में कौन-कौन से दिवस मुख्य थे तो 7 अप्रेल विश्व स्वास्थ है दिवस है जिसकी theme है support nurse and midwives next है हमारा 10 अप्रेल जो विश्व होम्योपैथी दिवस के तौर पर मनाया जाता है उसकी बाद हमारा अगला है 18 अप्रेल जो विश्व विरासत दिवस के नाम से मना जाता है और इसकी theme थी साजह संस्कृती, साजह विरासत, साजह जिम्मेदारी अगला जो हमारा दिवस है वो 22 अप्रेल है और 22 अप्रेल को प्रत्वी दिवस के तौर पे मनाते हैं जिसकी theme है climate action नेक्स्ट है हमारा 24 अप्रेल जो के पंचैतीराज दिवस के नाम से मना जाता है और 25 अप्रेल विश्व मलेरिया दिवस के नाम से मना जाता है जिसकी थीम रखी गई Zero Malaria Starts With Me तो ये थे हमारे अप्रेल महा के कुछ current affairs और आज की वीडियो यही पे खत्म होती है तो प्लीज आप ये वीडियो देखिए नोट डाउन कर लिजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए, शेर कीजिए मुझे मोटिवेट कीजिए दूसरा इसका PDF लिंक में डिस्क्रिप्शन देदू हूँ आप इसे मेरे टेलिग्राम चैनल से डाउनलोड कर पाएंगे PDF को और ये वीडियो देखने का आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार दोस्तो